अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my YouTube channel learning earning fun. दोस्तों आजकल मेरी वीडियोस ज़्यादातर नहीं आ रही, उसके पीछे वजह ये है कि बहुत ज़्यादा मसरूफियात बढ़ गए और मैंने कोई ज़ाती के कंस्ट्रक्शन का काम शुरू किया हुआ है, जो कि मैं किसी व्लाग सी वीडियो में आपको दिखाऊंगा। इसलिए जब किसी का ज़रूरी सवाल आ जाए तो फिर मैं वीडियो बना के अपलोड कर लेता हूँ, अदरवाइज़ टाइम का मसला है, इसलिए आपने नाराज़ नहीं होना और चैनल को सब्सक्राइब ही करते रहना है। तो आज की वीडियो है how to send entire folder on Gmail on mobile. पहले से मैंने एक वीडियो बनाई है इस पर, जो कि मैंने कंप्यूटर पे बनाई थी। यहाँ पर मोबाइल और कंप्यूटर का तरीक़ा जो है वो थोड़ा सा फ़र्क है उसके दरमियान। वो वीडियो जाके आप मेरे चैनल पे देखें तो उसके कमेंट सेक्शन में ज़्यादातर ये सवाल आते हैं कि मोबाइल पे तो ये नहीं हो रहा। तो वो प्रोसीजर जो है वो कंप्यूटर के लिए, डेस्कटॉप के लिए, लैपटॉप के लिए, और ये प्रोसीजर जो अभी मैं आप लोगों को सिखा रहा हूँ ये मोबाइल के लिए। अगर आप मोबाइल पर एक फ़ोल्डर send करना चाहते हैं थ्रू जीमेल तो इसी तरह करना है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। सबसे पहले आपने जाना है फ़ाइल मैनेजर में, वही फ़ोल्डर जो आप send करना चाहते हैं थ्रू जीमेल। मैं यहाँ पर send करना चाहता हूँ ब्लूटूथ का फ़ोल्डर, ये आप देख सकते हैं फोर आइटम है इसके अंदर, और ये अभी ईमेल पे send करके आप लोगों को दिखाऊंगा मैं कि ये सारा फ़ोल्डर कैसे मैं send कर सकता हूँ। यहाँ पर एक बात आपने ज़हन में डालनी है कि आप जीमेल पर छब्बीस इशारिया दो एम बी से ज़्यादा फ़ाइल send नहीं कर सकते। अगर आपके पास इस तरह का कोई फ़ोल्डर है जिसमें फ़ाइल्स इतने हैं जिसका साइज़ छब्बीस इशारिया दो एम बी से एक्सीड हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, तो फिर आपने वही फ़ोल्डर मुख्तलिफ़ पार्ट्स में तकसीम करके आपने वन बाई वन send करना है। अभी यहाँ पर आपने क्या करना है, ये ब्लूटूथ फोल्डर ये आप देख सकते हैं मैंने सेलेक्ट किया तो लेफ़्ट डाउन कॉर्नर में शेयर का जो ऑप्शन है वो हाइड नज़र आ रहा है, मतलब ये शेयर नहीं हो सकेगा। कैसे इसको शेयर करना है, अगर इसको हम अंदर ही ओपन कर दे तो एक एक फ़ाइल यहाँ पर शेयर का ऑप्शन नज़र आ रहा है, ये शेयर हो सकता है। लेकिन हमारे पास फोल्डर है और फाइल ज़्यादा है, हम ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करना चाहते और वही फोल्डर को एक ही ईमेल पे send करना चाहते हैं। तो इसके साथ ये करना है, इसको सेलेक्ट करना है इसी तरह। फिर आपने यहाँ मोर पे क्लिक करना है, ये जो ऑप्शन है सबसे नीचे राइट डाउन कॉर्नर में, और ऊपर से तीसरे नंबर पे कंप्रेस का ऑप्शन है, आपने इस पे क्लिक करना है तो ये कंप्रेस फोल्डर बन जाएगा। मैं एग्जांपल साथ भी लिख रहा हूँ। अब ये फोल्डर कंप्रेस हो गया। सबसे नीचे देखेंगे यहाँ पे आ गया होगा Bluetooth zip compressed, compressed successfully अभी हो गया। रिफ्रेश करेंगे, ब्लूटूथ जिप कंप्रेस आपने यहाँ पे फिर फाइंड करना है, यही होना चाहिए।
ये आप देख सकते हैं जिप फाइल है, ब्लूटूथ जिप कंप्रेस ये फाइल आपको नज़र आ रहा है। मैंने सेलेक्ट किया। अब ये शेयर का जो ऑप्शन है वो आपको अनहाइड नज़र आ रहा है, ये बटन शेयर के बटन एक्टिवेट हो गए। तो यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके ये शेयर का ऑप्शन जो आपको नज़र आ रहा है इस पर आपने क्लिक करना है। एक बात यहाँ पर मैं भूल गया जो आपको समझाना लाजमी है, इसी फोल्डर को जब हम क्लिक करें और ओपन करने की कोशिश करें तो ये ओपन नहीं हो रहा। The file format is not supported, हमें ये दिखाया जा रहा है कि ये फाइल फॉर्मेट जो है सपोर्ट नहीं हो रहा। इसको कैसे आपने ओपन करना है मैं send करने के बाद आपको दिखा रहा हूँ। जब आप इसको कंप्रेस करेंगे तो फिर ये आपके फ़ोन में ओपन नहीं होगा। तो उसके लिए क्या करना है आपने वो मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। सबसे पहले इसको send कर लेते हैं। इस तरह मैंने सेलेक्ट किया और शेयर के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा, ये शेयर का ऑप्शन और यहाँ जीमेल मैंने सेलेक्ट किया। यहाँ पर ये आप देखें नीचे fourteen point eight M B का फ़ाइल अटैच हो गया है, ब्लूटूथ जिप एग्जांपल। एग्जांपल इसलिए मैंने लिखा था ताकि आप लोगों को ये समझ आ जाए कि ये वही फोल्डर में अटैच कर रहा हूँ। मैं अपना ही ईमेल टाइप करके यहाँ पर ये अटैच करूँगा। सब्जेक्ट में भी लिखेंगे एग्जांपल और फिर यहाँ पर send पे क्लिक करेंगे। जब मैंने send पे क्लिक किया तो थोड़ी देर बाद आपके पास एक ईमेल आ जाएगा। ये अभी अटैचमेंट चल रहा है तो थोड़ी ही देर में ये फ़ाइल अटैच होके send हो जाएगा। मैंने अपना ही ईमेल दिया था तो ये फ़ाइल मुझे ही ईमेल पे वापस आ जाएगा, इसलिए यहाँ पर जब ईमेल आ गया तो मैंने यहाँ ओपन किया। जब ओपन किया मैं इसी फाइल को ऊपर क्लिक कर लेता हूँ ताकि ये डाउनलोड हो जाएगा। अनेबल टू प्रीव्यू फाइल, ये प्रीव्यू नहीं होगा क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा फाइल है और ये कंप्रेस फोल्डर है। सबसे पहले इसको करेंगे डाउनलोड और ये file download Bluetooth zip example ये जो है डाउनलोड हो गया। अब इसी को मैं ओपन करने की कोशिश करता हूँ। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसके ऊपर मैंने क्लिक किया तो ये कभी भी ओपन नहीं होगा। कैसे इसको ओपन करना है, फिर से जाएंगे फाइल मैनेजर में। फाइल मैनेजर में जाके यहाँ पर my phone, my phone internal storage, internal storage में जाके सबसे पहले हमने जो फोल्डर बनाया था उसी को डिलीट कर लेते हैं यहाँ से, ताकि आप लोगों के जहन में कोई शक बाकी ना रहे। इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पर डिलीट पे मैंने क्लिक किया, इसका किस्सा ख़त्म हो गया। अब डाउनलोड्स पे जाएंगे, वही फोल्डर डाउनलोड में पड़ा होगा। ये आप देख सकते हैं ब्लूटूथ जिप एग्जांपल और ये 14.8 MB का फाइल है। इसको मैं ओपन करने की कोशिश करता हूँ तो मुझे क्या कह रहा है, the file format is not supported. इसको कैसे आपने ओपन करना है, इसको इसी तरह सेलेक्ट करना है, ये मोर पे क्लिक करके ऑप्शंस पे जाना है और कंप्रेस के नीचे जो आपको नज़र आ रहा है अनकम्प्रेस, ये अनकम्प्रेस आपने क्लिक करना है। ये अब उसी फोल्डर में, उसी डाउनलोड फोल्डर में अब uncompress हो गया। ये आप देख सकते हैं ब्लूटूथ जिप एग्जांपल, इसको मैं ओपन करूँगा। इसके अंदर ये ब्लूटूथ का फोल्डर पड़ा हुआ है वही सलामत, और फाइल्स भी वही पड़े हुए जो मैंने send करने की कोशिश की थी। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इंशाल्लाह किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।